वाई गुरू साहिब जी तान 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 जाने आया जिस परसाद सब जगत तराया जन आवन का यह सुआओ जन के संग चित्यावे नाँ आप मुकत करे संसार नानक तिस जानका सदा नमश का आप मुकत जन आप मुकत करे संसार नानक तिस जानका सदा नमश का गरीब नवाज शिरी गुरू गरंट साहिब महराज जी दी पवित्तर हजूरी अंदर महान मुकदस अस्थान गुर्दवरा शिरी जोती सूप सहब तान बाबा जोरावर सिंग जी तान बाबा फते सिंग जी तान माज गुजर का और जीदा संसकार स्थान जीदे दर्शन दे दारे आप सारे गुर सिख कर रहे हो उस अस्थान ते सानु सारे नो बैठके सिख काउम दे महान शहीद बाबा दीब सिंग जी दे आगमन दे हाडे दियां खुशियां सांजियां करन दा सुपाग मिले है बड़ी शर्दा नाल बड़ी पावना नाल बाबा दीब सिंग सेवा सुसाइटी शबद चौंकी सेवक जथा सारे गुर सिखाने एक अठे होके सारी संगत ने एक अठर होके सरांदेदी संगत आ रही है गुरु साहब दिकर पादेनाल तो इना सारे ने राड़के इसमागम उली किया सासंगत बाबा दीब सिंग जी बड़ी अजीम सक्षियत हन बड़ी अधुती कुर्बानी है बाबा दीब सिंग जी दी बड़ी लासानी शहादत है बाबा दीब सिंग जी दी से सेख हैं तह आसनों जो छो सी बादखें हां हर शहादत अपने आप विच लासानी है लामिसाल है हर शहादत एक दूसरे तो व्लकषराणी दरजा राख दी है, और उधी मिसाल फिर दुनिया विच होड़inin भी नहीं मिल दी दुनिया वेचे नहीं कोई देसदा के किसे मनोखरे जुन्दे दा खोपर उतार देता हुवे नहीं दुनिया वेचे देसदा किसे दा जिसम दा पूरिया पूरिया कटिया गया हुवे किसे नों चरकडी ते चाड़के रूँ वांग पेंच दिता होए किसे नों जिन्दे जी देगां चो बाल दिता गया होए दुफाड करके आरे दे नाल जिसम नों दो टोटेयां चोबान दिता गया होए सब कुछ ही अलॉक है हर शहादत अपने आप बिच विलक्षन है सचे बादशाह महराजी ने किस तरह दी कार्ट कड़ी तर्म कमाउंडा कैसा जजबा दिता जिते महराज केंदे है कि सेख दे अंदर इस्पिर्ट पैदा किती कि जिन्दगी दे नाड़ों तर्म प्यारा है जल्म दे वरोद, पाप दे वरोद, अत्याचार दे वरोद, नाइनसाफी दे वरोद सदाई तत्वा रेंदा इन्ना बालबक्षिश कीता महराजने हर वेले सेख दी जिन्दगी नो संगर्श बना देता बचन गुरू के कीरतनिये साच खांड़, शिरी हर्मंदर सहब जी दे हुजूरी रागी सहवान, आप जी ने सरवन कीते पाईस तिंदर वीर सिंग जी बहुत प्यारे बचन पढ़ रहे सी नरंतर चल दी है यही दात ओना ने चोड़िया डिके तानगरु गोबिन सिंग्जी महराज कलो मंगी सी जब आव कियोद निदान बने आती ही रान में तब जूज मरू यह दात मंगी सी ओना ने तानगरु गोबिन सिंग सच्चे पाथशा जी देखो वे खो मरू शबद ते सारी दुनिया नू पता है ते सारी दुनिया उते वे अपना है पर वलक्षन गाल की अभी बाबा दीब सिंग जी मांग दिया भी जूज मरू यह दोना चंतर है जूज मरू वे चंतर है जूरूरी नहीं कि सारे सिखाने शच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् उदे अंदरी जूजन दी समर्थां होनी है जूजन दा मतलब है संगरशीर होना जूजन दा अरथ है अगाहां कुत्र आंग पिछ्छा फेर ना मोटड़ा जिदो ए समर्थां अंदर होन दी है जिदो ए बाल अंदर वर्तदा है ते सेख फिर डिग के नहीं मरदा, अन्त ते सारे नहुंदा, वो अन्त ले साथ अक जूजदा है, चले ते सारे नहीं जाना है, पर वो डिग के नहीं कायरा मांग, बुजदला मांग, मान सिकता नू टेंदी कलावे चले जाके नहीं जाना, आखरे साथ अक दसम पात्षा महर जीवन वेखते हैं दो गोन बाबा दीब सिंग जी दी सक्षियत ते पिशे बौत बड़्डे है वे कुछ सक्षियत ते व वाकई बलक खाने सारा सेखे ते हासी बड़ा लसानी अजीम है पर बाबा दीब सिंग जी दा नाम ले आ है वाकिछ शरदानल सेर चोगदा दो गुण गुर्शिको जड़े इसी ग्रेहन करने है अर्थ ये नहीं है कि इसी ये चरुचा करी आज शहीद होगे चारसो साल पहले ऐसे गुर्शिक्ध होगे पांसो साल पहले ऐसे पग्त होगे ते ओदा कंपेरिजने भी वेखिये भी आज्जी की हुए ते फिर की कमांगे भी ओदों हुए सी ते बाद वेचे दर्वाजे बंद कर देते वाई गुरू ने साथ संगत जी देश वे देश वेचे सेख सोनरे ने साथ कुल सुवदा गुरू साहब ने सेवाए ना वीरा दी चोड़ी चुपगाई काल चैनल गरब चैनल गरब पंजाब सारे विशवदे वेचे गालप चारे या बड़े फखर नाला सी दुनिया नो दास दियां बड़ा प्राउड हुंदा सानू साड़ा इतहा साड़ा सिदांत साड़ी एक ता साड़ा मिलवर तन्स किन्ने उच्चे सुचे असूल ने बड़ा कुझ जा दुनिया नो दसन जोगा साड़े को मैं पिछले दिनी कि ते बार सेवा वेच सी उथे कॉलेज दे वेच नौजवान वीरा ने समागम कीता सारे ने रटके टरंटो तो कुटाई कि सो किलो मिटर दी वेट थोते सी बेलेवल चैर ते उनने नौजवाना नाल सिक नौजवान बहुत गए ने बाहर बढ़न वासते ते एक कुदम कीता भी चलो ताल मेल हो जाए उत्हों दे पुलस चीफ नू बलाया ते ओ अपनी जीवन साथन दे समेथ गोराफ सर सी आया ते वदी अगाल जी हाजर होया अक दुझे नू समझन दा मौका मिल दा है साड़े बच्चे जड़े बाहर गए ने उनना वासते बढ़ी गां सुबदा हो दी गां चंगा हो दम है ओ वीर बहुत दूर दा सोच देने असी दे थो बच्चे पेज़ देते ने पर वो गोर से चंगा ख्याल रहा खरे है बड़ी खुशी है उन उना वीरा ने मैं उते खड़ा सी पुलस चीफ नू अपने जो मान मता शाना मता साड़ा इतिहास हाओ दसे आसे दांत दसे उबंदा पौना केंटा खड़ा खड़ा उना पैरा होते चीफ है सब कुछ सुने क्या सुनके पर बावत भी होया ते सारा कुछ सुनके जो ने कंक्लूजन कर दिने आना वो मेरे वास्ते एक बहुत वड़ी चनौती सी अपने सारे वास्ती चनौती उखें दा बढ़ी या सुन या गल्ला ने पर जे आज जे तो में दा पहाड है बहुत वड़ा चैलेंज साड़े वास्ते खड़ा करता है उसमंदे ने पिर तुसी दासरे वी साड़े को प्यार है एकता है निमरता है सिदानत है तर्म है आसी दूसरे वास्ते मर मिट जान दे हैं किन्दा तो अड़े बच्चे साड़े कोल है ते जे आमला विच्छों परगट ना होया ते फिर समझ लो तुसी ते हमें हवाची गल्ना कार रहे हूँ ते कि ए ना हुवे भी साधे ते हास दिगां इन्हें अनमोर बातां ते पवेक काये भी हमें हवाची गल्ना मार देया उन्हों जू के परगट कर ये इसास संगत है ते सब तो वड़ी जड़ी साधे ली चनौती है उदो गल्ना बाबा दीब सिंग जी दे जीवन दी बुनियाद वेच जड़ी जड़ी है सब तो वड़ीगा ने एहम ने मैं तो अनू हत जोड़के बेंती कर दा सारे अनू एक है अहार ते एक है विचार इनू समझ ले जड़ी जड़ी तरह अहार पिता कमारे है ते विचार मा दे रही है बाबा दीब सिंग जी दी सिक्षियत दी बनियाद की है फिर गुरू पियार पैदा हुंदा है पहला दो गल्ना ने एक हार एक विचार ते फिर ओदे विचो गुरू पियार पैदा हुंदा है जिस पियार दा सदका आजो ना दी चोड़ी चिस सदकार फिर पिया ये सदकार ता कैमें नहीं पहुंचे ये ते बुटे नू लगया फाड़ है पिता पोजन कमा रहे है तर्मदी कमाई तर्मदी किरत ते माँ दी संगत सोच दे रही है जनमतों भी पहला संगत और खास करके जिदो तुसी बाबा दीब सिंग जी रायती हास पड़ोगे तो अड़ा सिर चुकेगा पि मां जिउनी दी बहुत वड़ी का लणा है बहुत वड़ी का लणा जिन्नी महान कौम दी मान मती सखीयत बाबा दीब सिंग ने ओदे पिछे मांज यूनी जी दी बहुत वड़ी कमाई है पिता दी सची सची निर्मल तरम दी किर्त जड़ी चोगा बनके सबाल दे मुखविच पहरी है ते मांदी संगत मांदी सोच मांदी विचार जड़ी जनमतों मी पहला शुरू होगी सी अहार ने ते विचार ने एदा दी सक्षियत काउम नो दती जी दे लिए अज़ सदकार असी लेके बैठे वेया ये दो फर जासी भी पहचानी है जी असी चौंदे याँ भी आजवी मांदी कुखों हरी सेंगे नलुआ जनम लवे अजवी जसा सिंगाल लुआ लिया जनम लवे अजवी ऐसे गुरसिक पैदा हो न बाबा दीब सिंग जी गुरु गोबिन सिंग जी दे चरना दे पवरे ने गुरु गोबिन सिंग जी मारे दे चरना दे मंगते ने जाचक ने बाबा दीब सिंग जी पर बन्याद की है पिता दी निर्मल पुटर सुची तर मदी कमाई ते माँ दी पुटर सुची निर्मल संगत बाल कोख वेच है ते माँ जी उनी जी ने बानी दिया लोरिया देनिया शुरू कर दितिया फिर उनु गोदी चुपाल दिया उनु नहार दिया उनु तक दिया उ कोई असीस दिती सी पूता माता की असीस निमक ना बिसरय तुम को हर हर सदा पजो जगदीज ये कला वरती नतीजा ये निकले आ के ज़ो हजूर दी शर्न वेच जाना सी तर्ती तियार हो चुकी सी ज़ो बीज पैन वास्ते हाजर होना सी ना पुएं तियार सी मापे आंदी संगत करके माजे दा काफला पौविंड पेंड़तों तुरेया पिता पाई पगतू माँ जूनी जी नाल ते चोजी परीतम जी दे चरना दी खेच बाबा दीप सिंग जी दे हर देच एनी के खंब विकंदी जे लहां के ना सामी तोल वाले साहब दी हजूरी चे पहुंचे ते कोई तलब अंदर जागी दाता जी दे एस विसमादी जे अनांदनों अनंदनी पुरी देनों वेक के एक तलब जागी दाता के ते एस जीवन तेरे चरना चे लेखे लग जाए बस महिन्या बद्दी सेख रोक दे साथ गुरू दे हुकमनार सेख वापस होंदे से वक्त गुजरिया अमर्दा बाटा त्यार होया सारे मज़े दे काफले ने अमर्दी दात लई पाई दीपा जना दा नामसी ओ दीप सेंग साजी गए माता पिता भी अमर्दा रही होए उन साड़े को लते को बड़िया दिलीला भी असी बहुत स्याने हो गया ना असी बाबा दीप सिंग जी वरके सिखांत हो ते गुरू सहब तो भी से आने हैं पिजी साड़ा ते माननी साफ है साड़े दे अंदर ही अमर्दा अभी प्रेयर ना ले लिए काफला आगया लेन आया ते मेरे दाता जी ने तोटके किया कि दीप सिंग नुसाड़े कोड़ शड़ दे हो दिबाबा दीर्प सिंग जी दिया जुम्मेवारियां विच्छों एक जुम्मेवारी बहुत वड़ी उना दे इतिहास विच्छों परगट हुन दिया जड़ी अनांदपुर सहब ने भाई एक जम्मेवारी अनादपुर सहीब नबाई एक जम्मेवारी दामदमा सहीब नबाई एक जम्मेवारी शिरी अमरसर सहीब नबाई अनांदोपुरसाहीब दी जम्मेवारी जडी सी बड़ी विचित्तर है साथ संगत अतने बड़ियां बट Harley ले ने कमाल दिया शिरी अनांदोपुरसाहब साथगुर जी ने जम्मेवारी चोड़ी चोड़ी चपाई के दीब सिंग जी तुसी जूठे पांडे मांजन दी सेवा करनी है दमदमा सहब साथ गुर जी ने चोड़ी चे सेवा पाई के तुसी कलम फड़नी है ते तान श्री गुरु गंस से महराई दे उतारे करने ने ते श्री अमर सर सहब जड़ी सेवा कमाई जिना हत्थां चे कदी जूठे पांडे आये सन जिना हत्थां चे कदी कलम आई सी फिर उना हत्थां चे ठारां सेरदा खंड़ा आया ते दुशमन दे आहे उलान लाग पे हुन उत्थे बड़े कमाल दे में साड़े सारे जीवन चे कमाउन वाले बचन ने हजूर ने किया दीब सिंग जी तुसी बरतन मांजने है तो बाबा दीब सिंग जी बहुत शिदत दे नाल बड़े चाह नाल बड़ी अंदर दी रीज दे नाल चित करके सेवा चलगे क्योंकि महराज ने बचन किया बद्दा चटी जो पर है ना गोन ना उपका मजबूरी वेच नहीं चाओ वेच लगिया सेवा कमा रहे है तो आखर एक देन सेवा नुफाड लगना सी बड़ी प्यारे जे बचन ने सेवा कलगी तरपिता जाके पुश्च देया दीब सिंग बड़ी शिदत नाल बड़ी रीजड नाल बड़ा मान लाके तुसी बरतन मांच देयो साच पुछो थे एक थर्मा मिटर सी बबादीब सिंग जी नो पर खंदा सानू कोई कहे ना पर पाई साथ जी बड़ी वधिया कथा कर देयो ते बाद से फिर फोल के ऐसी चोड़े ओ जान देया तुसी बड़ा वधिया काम किता जी बाद से ही सोनन दी पुखन दीया पर बाबा दीब सिंग जी ने जदो ये गाल सुनी ना साहब दे मुखों पर तुसी बड़े वधिया पंड़े मांज देयो ते बाबा दीब सिंग जी ने जड़ा जवाब देता ना उन्हों समझे चंगी तरह जो ना दे जीवन चो पर गट अन्दा कहने लगे नहीं पादशाह मैं पंड़े नहीं मांजदा पंड़े में नहीं मांज देने आहा है फरक साह संगत मैं नहीं ऐसान कर रही है ये सेवा मेरे ते ऐसान कर रही है तांके मैं सोद हो जावाँ मैं नहीं नहीं सोद कर रही है ये मैं नहीं सोद कर रही है कि ते सानु समझ जाज़े साह संगत ते जिदो वाकिए ओपांडिया ने बाबा दीव सिंग सुद कर दिता ते उस सुद हिर दिच मेरे साहब दी रहमत वर्त कई सास से गए बड़ी प्यारी जी गाता है बाबा दीव सिंग दे जी बन दी कदियो शेश्टर पकड़ दे ने इतिहास केंदा है स्थारां सो शुपंजा विच जिदो अब दाली हिंदोस्तान दी पातन बन के लोटके लिजारिया सी ते करनाल दे कोल जाके बाबा दीव सिंग जी ने हला बोलके सार या बओ बेटिया नो माल खजाने नो शुडा के करो करीब पचाया सी बहुत वड़ा इतिहास है बाबा दीव सिंग जी ने इस स्थान ते जो आके वजीदे नो सो दिया से खराज स्थापत किता ते इस जांग वेच बाबा दीप सेंग जी बाबा बंदा सेंग बेहादर देनाल मुडे नाल मुड़ा लड़े ते जोड़ेever आके जुजे निसा संगत बाबा दीप सेंग जी पहाडी राजेयानों सबक सक्काया शिरी अनादपुर सही विचे दिवान सज्जे 1704 तो बाद जो पहली वार तनकल गी तर पादशा महरे दे अनादपुर सही शड़न तो बाद आ सारे कौतक जिते हैं सी बैठे हैं ये वरतन तो बाद जो फिर पहली वारी सिखाने जाके केसरी पर्चम चलाके निशान चलाके दिवान सजाया पन्थी कठा होया फिर शिरी अनादपुर सही शिरी गुरु गंस है मारे दी ताबिया वेचे ते उते पंथ ने बाबा दीब सिंख जीनो एक खताब दिता साड़ाइटे हास गवाई पर्दा है पहले वार सेखे ते आस वेचे बाबा दीब सिंख जीन olla किताब मिले लिया ते फिर इना दी जड़ी मिसल सी इना दी खिताब करके उस मिसल दा नाम भी शहीदा वाली मिसल रख्या गया बिका ने राद के दे राजे बाबा दीब सेंग दी शर्न वे चांदे संजेदों मुगलां दे स्ताय हुए सी ते फिर तखत श्री दमदमा सहब वेखो सेवा विच भी कमाल विदवता विच भी कमाल शरी गुरु कलगी तरपिता जी दी गोद विच बैठके शरी गुरु गरंसाह माराज जी दे संपूरन अर्थ किने तीर जी विचे तापस ही बड़ा वड़ा बाबा दीब सिंग जी दा लाग पाग नौम ही ने दा समा सहब दिशमेश जी दी हजूरीच बैठके शरी गुरु गरंसाह जी दे संपूरन अर्थ सात्गुर जी पासन सुने बाबा दीब सिंग जी ने मेरे सहब ने फिर वारवी देते बक्षिश भी किती सी पि ए बंदना तो मुक तो पाई मनी सिंग जी दिली ने तोर देते सात्गुर जी ने मतावा दे नाड हजूर दक्षन ने चलेते दमदमा सहब दी सेवा बाबा दीब सिंग जी दी चोड़ी चुपा देती हुन तो अड़े बेचों जनने कदी बीका नेरदे आलाके जी विजड कीता ना उननों पता हुएगा सूर्त गार्भी का नेरदे आलाका उथे लाग पाग मोसली 90% करां दे अंदर बेस्मेंट जरूर मतलब अंडरग्राउंड कमरे जरूर बने हों दे एक जाँ दो कमरे बड़े सोने जे ड्राइंग रूम वर गे उदा एक कार ना के रेतले लाके विजड गर्मी दी रुटे उदे अंदर फिरो दपैर काट दे हर कार विजड चाओ जरूर दामदमास है विजड अलाका से अभी खुशक अलाका रेत आज भी उते रेता उड़ दा पूरा बाबा दीब सिंग जी ने हे था बेस्मेंट वे चोद दा एक जनू असी बेस्मेंट दा कमरा कह सकते हैं जहां पूरा कह सकते हैं जे थे बर्ज बनाया जंगी किले द परती का बुर्ज उन पहती थे शक्ती दा समेहला होते तेन गलाने बाबादीर सिंग दे जीवन दिया ओ दानीवी ने ओ पहती ने ते ओ सूरमेवी पर उपकारी एद्दान देने कि उन्हाने खू लगवाया बाबा दीब सिंग जी ने बीर पर पिंदर सिंग बैठे ना नो पता है मैं भी सातार साल उते रहां उत्वी विद्या लई सारे तलवंडी दे लोक सात साल मैं अपने अखी वेखदा रहां पता नहीं पहले कदों को के सारे नगरदा पानी खारा सी पर जड़ा खूब आबाबा दीब सिंग जी ने लगवाया ऊस खूदा जाल मिठा ते लोक रेड़े आंदे उत्ते गड़े आँए उत्टे ने ड्रामा पर पर के पानी कर आचु सुवेरे लेंडन आ जांदे सी पर उपकारी बाबा दीब स जी ने जे पाणी वाले भी द्रिस्टी पाई ते वेखो गुरू दे सेख दी द्रिस्टी वेच भी किना मरतरास होएगा ओ पाणी भी मिठा हो गया किन्नी बंदगी होएगी किन्नी कुमाई होएगी पगत ऐसे कि उना दे बड़ा संजमी जीवन शोलियां दी मोठ वदे बेस्मेंट वाले कमरे चाए तो बर्तन एकच पाणी होंदा सी एकदे वेच ओंदे विचे बने होया अंदरी बेस्मेंट छे थंड़े रहने सी एकच शोले होंदे सी शोले आंदी मोठ खाके पाणी दा कोटपी के बाबा दीब सिंग जीने शुकर करना ते उत्थी उना न खबर मिल दी है हर्मंदर सही भी बेहरुम्ती दी फिर बाबा दीव सिंग जी कूच करते है वेखो कैसा जलाल है आती ही रन मैं तब जूजमर मेरे सही ने क्या सी जब लग खालसा जब लग खालसा रहा नियारा तब लग तेज़ दियो मैं सारा इना जलाल है बाबा दीब सिंग जी दे मुखड़े होते सतर असी वरियां दी उमर दे अंदर तजस्वी जलाल नहीं चलिया जन्दा ठारा सेरदा खंडा पकड़के अरदासा सोद दे आ ते उस अरदासे चे इनी सत्या है इना आतम विश्वाश है जूज मरों दी ऐसी प्रतिग्या है कि अपने मकसद दी पूर्ती वास्ते दुश्मन ते की मौत दे नल तकरा जन्दे है मौत नल तकरा जन्दे है अखाँ चखाँ पाके मौत काम जन्दी है जन्नी दे तन गुरू रामदास जी दे चरना तक सीस नी पेट कर दे जन्नी दे अपने मकसद दी पूर्ती नी कर दे बाबा दीव सिंग्ग जहान खाँ दे कैर नो ठाल पादती वैरी दाल नो पाजड़ा पैगिया सिर्त अर्तली गली मेरी आओदा प्रण पालन वाले बाबा दीव सिंग जी जुजे ऐसा ऐसी दात मंगी सी गुरू साहब दे चरना चौह आती ही रानमे तब जूज मरों जुज मरों दी बक्षे से जो बाबा दीव सिंग ती हुई हो दी मिसाल दुनिया ची किते नहीं लाब दी सो ओ लासानी यो देयां दीयां यादां सिर्फ इतिहास दे पन्ने बन के ना रह जान बलके साड़े करां दे अंदर एक बदला पैदा करते ओ गोन आज साड़ी संतान विचों दिसन असी माता जीओनी जी कोड़ों सिखिए असी पिता पाई पक तू जी कोड़ों सिखिए फरजने बॉने तांके पवेखवेच फिर कौम दे अंदर एदान दे यो देते सूर में जनम लैन जड़े जुलम दे नाल हेकतान के टकर लैसका वाई गुरू बक्षिश करन ये सिवा मानू फाड़ लौन बड़ी रीज नाल शर्दा नाल हर वरे सार एक और से खराल के तसी सेवा कर दे ओ शुरूमनी गुरद्वरा परबंदक कमेटी ने संपूरन से योग दिता है गुर परबंदक संस्था तो ये कौम दी संस्था है आओ सारे राड़के एदने गुरू दियां बातना संजियां कर दे रहे तांके साड़े नाजवाना दे अंदर चंगे गुनादा संचार हो सके असी उच्चा सुचा जीवन अपना बना सकिये पुलां बक्षो असीस दियो प् वह दुची का खाल सा वाज़ाएं